वेल हेलो CUET aspirants, कैसी चल रही है आप सभी की preparation? नाउ इतनी सारी वीडियोस आप सभी को देखने को मिल रही हैं जहां पर लोग क्लेम करते हैं कि form is out, form is out, but अंदर वीडियो में जाके देखो तो पता चलता है Form तो एक्चुअली आउट हुआ नहीं है। सेकेंडली, आप सभी को इतनी सारी Form फिलिंग की वीडियोस देखने को मिलती हैं जिस वजह से कई सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि भैया क्या सही में Form आउट हो चुका है, प्लीज़ मुझे इसकी क्लैरिटी दे दो कि कब तक Form आउट होगा। सो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को प्रॉपर क्लैरिटी देने वाला हूं कि कब तक आप सभी का Form आउट हो जाएगा। सेकेंडली, आप सभी को मैं कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस देने वाला हूं कि आपको ये पर्टिकुलर ऐसे Documents हैं अपने Form आउट होने से पहले अपडेट करा लेने चाहिए। साथ ही साथ मैं आपको वो गाइडलाइंस देने वाला हूं जो आपको Form जब रिलीज हो जाए उसके बाद फॉलो करनी है। सो ये वीडियो आप सभी CUET एस्पिरेंट्स के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। नाउ जैसे कि आप सभी देख सकते हैं, मैंने आज थोड़ा सा न्यू सेटअप आसपास आपको देखने को मिल रहा है, लाइक दिस न्यू कैमरा। साथ ही साथ आपको मैं लिख कर अब चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा, बिकॉज पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि यार सिर्फ खड़े खड़े हो, आ, खड़े होके बोल देना, चीज़ें हाथों से एक्सप्लेन कर देना आसान होता है और बच्चों को बहुत कम समझ आता है। बिकॉज जो मेरी वीडियोज़ होती हैं ऐसी नहीं होती कि मैं खड़े होके सीधा बोलने लग गया एंड डन। मेरी वीडियोज़ बहुत रिसर्च एंड एनालिसिस के बाद बनती हैं, आपकी प्रॉब्लम्स को समझ के बनती हैं, जहाँ पर ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि मैं सिर्फ ये आपको बोलूं नहीं कि ये करो ये करो ये करो, बट मैं आपको लिख के बताऊं कि यार सबसे पहला step you have to follow this, secondly आपको ये करना है। सो फॉर बेटर क्वालिटी अब आपके पास ये कैमरा है, साथ ही साथ अब मैं आपको लिख के भी एक्सप्लेन करूंगा। सो, मेरी बस आप सभी व्यूअर्स से एक रिक्वेस्ट होगी कि प्लीज़ कमेंट्स में अपना सजेशन दीजिएगा कि आ, भैया आपका ये सेटअप बहुत अच्छा है बट इसके अंदर अब ये इंप्रूवमेंट और कर लो, या फिर आपका जो भी REVIEW है, चाहे नेगेटिव REVIEW है इस सेटअप से रिलेटेड या पॉजिटिव REVIEW है, प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है ज़रूर आप सभी कमेंट डाउन करेगा कि कैसा लगा आप सभी को ये वाला new setup. Now without wasting your time मैं अब आप सभी को क्लैरिटी देना स्टार्ट करता हूं कि आपका Form से रिलेटेड क्या सिचुएशन है करंटली। तो सबसे पहली चीज़, आप सभी का अभी तक Form आउट नहीं हुआ है, राइट right? बहुत वीडियोस बन चुकी हैं Form out, Form out and without any question mark लोग डाल देते हैं कि Form आउट हो चुका है, बट एक्चुअल में अभी तक आपका Form आउट नहीं हुआ है। सेकेंडली, कब तक Form आउट होगा, तो आप सभी ये नोट डाउन कर लीजिए डेट, टेंथ फरवरी तक आप सभी का hundred percent Application Form आउट हो चुका हो जाएगा दो हज़ार बाईस के अंदर एंड दो हज़ार तेईस के अंदर। इसी डेट के अराउंड ही हमारा Application Form आउट हुआ था। आप सभी का भी एप्लीकेशन टेंथ फरवरी तक रिलीज हो जाएगा। Now first and foremost thing guys जो आप सभी को याद रखनी है, प्लीज अपना Form मत फिल करने बैठ जाना जिस दिन आपका Form आउट होगा, बिकॉज बहुत सारी ऐसी टेक्निकल ग्लिचेस होती हैं जो हमें फर्स्ट डे Form के अंदर देखने को मिलती हैं। जैसे हमें कभी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी नहीं मिल रही, कभी हमें कोई यूनिवर्सिटी, दूसरी यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करने को नहीं मिल रही। सो इस तरीके की अनेकों टेक्निकल ग्लिचेस होती हैं जो आपको देखने को मिलेगी पहले दिन। सो याद रखिए फर्स्ट डे पे आपको Form फिल करने नहीं बैठना है। नाउ कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस या कुछ ऐसी चीज़ें जो आपको अपडेट करा लेनी चाहिए अपने फॉर्म रिलीज होने से पहले। Okay, now I am really really sorry for my handwriting, first time इससे लिख रहा हूँ तो इसलिए थोड़ी ख़राब हैंड राइटिंग है, बट आगे एक्सपीरियंस के साथ साथ और प्रैक्टिस के साथ बेटर हो जाएगी। नाउ सबसे पहली चीज़ गाइस जो आप सभी को अपडेट करा लेनी है, that is your profile pic, right. बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जिनके पास अपने पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ है बच्चे वाली, राइट, लेकिन असल में उनकी फोटो जो अब है, लाइक असल में जो अपीयरेंस है वो है कि बहुत सारी दाढ़ी है, you know, बहुत मुस्टैच है और बहुत ही ज़्यादा बड़ा डिफरेंस हमें देखने को मिल रहा है एक्चुअल फेस में और जो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ है उसके अंदर। नाउ मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट होगी, प्लीज़ अपनी प्रोफाइल पिक अपडेट करा लीजिएगा, अदरवाइज आप सभी को जब आप अपने सेंटर पर पहुंचेंगे ना, वहां पर सिक्योरिटी गार्ड आपको रोक देगा कि भैया एडमिट कार्ड में कोई और बच्चा है और मेरे सामने कोई और बच्चा खड़ा है। सो बेटर यही है अपनी प्रोफाइल पिक अपडेट करा लेना, नहीं खिंचवा लेना, बेटर रहेगा। सेकेंडली आपको ध्यान रखना है कि किसी भी डॉक्यूमेंट के अंदर आपका नेम्स का इशू नहीं होना चाहिए, बिकॉज आगे जाके जब आपको एप्लीकेशन के लिए करेक्शन पोर्टल ओपन होगा ना, तो आपको अपना नेम और पेरेंट्स का नेम अपडेट करने को नहीं मिलेगा, करेक्ट करने का मौका नहीं मिलेगा। तो अपना CUET form भरते समय बहुत ही केयरफुली नेम्स फिल करिएगा और साथ ही साथ किसी भी डॉक्यूमेंट्स के अंदर नेम्स में डिस्क्रिपेंसी नहीं होनी चाहिए। पता चले आपके फादर के नेम में एक स्पेलिंग मिसिंग है और दूसरे में एक स्पेलिंग एक्स्ट्रा है, इस तरीके का इशू नहीं होना चाहिए। अदरवाइज यूनिवर्सिटी जब आपके डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करेगी आपका Application Form रिजेक्ट भी हो सकता है, ठीक है। नाउ ऐसी ईमेल आईडी, ऐसा मोबाइल नंबर आपको सबमिट करना है अपने Application Form में जो काउंसलिंग तक चालू रहे। कई ऐसे बच्चे होते हैं जो ऐसी ईमेल आईडी दे देते हैं जिसको वो बार-बार नहीं देखते हैं, ओपन नहीं करते हैं, या ऐसा मोबाइल नंबर दे देते हैं जो बेसिकली वो रिचार्ज नहीं कराते हैं। सो प्लीज़ मेरी आपको ये रिक्वेस्ट रहेगी, सही ईमेल आईडी दीजिएगा, बिकॉज CUET ऐसी ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें ईमेल आईडी के द्वारा ही कम्युनिकेट आपसे करेगी। ये नहीं कि कोई नोटिस रिलीज कर दे, कई बार बच्चों से पर्सनली वो ईमेल आईडी पर चीज़ें भेजती है। सेकेंडली गाइस, आप सभी को मोबाइल नंबर अभी अपना सही वाला अपडेट करना है, क्योंकि जब आप उन्हें कॉल करेंगे ना तो वो ये उस वो वाला मोबाइल नंबर उठाएंगे जिस जो आप मोबाइल नंबर Application Form में सबमिट करेंगे, ठीक है। सो सही है अपना आपको अपना मोबाइल नंबर देना है। सेकेंडली LATEST Documents आपको सबमिट करने हैं। इस LATEST डॉक्यूमेंट से रिलेटेड बहुत बच्चों को कई सारे क्वेश्चन रहते हैं। सो, आज के बाद आपको कोई भी क्वेश्चन, आ, देखने को नहीं मिलेगा, मैं बिकॉज आपको पूरी क्लैरिटी अब दे देता हूं। नाउ आपका जो भी आईडी प्रूफ आप देने वाले हैं, जैसे ज़्यादातर बच्चे आधार कार्ड देते हैं, सो ये आधार कार्ड एक साल से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, दो तीन साल पुराना नहीं। जो लेटेस्ट आपका आधार कार्ड है वही आपको बनवाना है, या तो लेटेस्ट आधार कार्ड ही आपको देना है।
सेकेंडली कास्ट सर्टिफिकेट से रिलेटेड बहुत बच्चों को डाउट होता है कि भैया सेंट्रल का कास्ट सर्टिफिकेट देना है या स्टेट का। सो नोट डाउन कर लीजिए, आप सभी को सेंट्रल कास्ट सर्टिफिकेट देना है। सेंट्रल कास्ट सर्टिफिकेट किसके द्वारा साइंड होता है? एसडीएम के द्वारा साइंड होता है। एंड लेटेस्ट कास्ट सर्टिफिकेट का भैया क्या मतलब है? एक अप्रैल 2023 के बाद का कास्ट सर्टिफिकेट आपको देना है, उसके पहले का देंगे तो वो एक्सेप्ट नहीं होगा, ठीक है। सो लेटेस्ट का ये मतलब है और आपको अपने कास्ट सर्टिफिकेट में इन चीजों का ध्यान रखना है। नाउ जो चीजें मैंने आप सभी को बताई हैं ये वो गाइडलाइंस है जो आपको फॉलो करनी है फॉर्म रिलीज होने से पहले। बट अब मैं आप सभी को वो गाइडलाइंस दे देता हूं जो आपको फॉलो करनी है फॉर्म रिलीज होने के बाद। तो जैसे कि मैंने आपको सजेशन दिया था कि जैसे ही फॉर्म रिलीज हो आपको उस दिन बैठ के फॉर्म नहीं भरना है। तो अब आपका क्वेश्चन होगा कि भैया कब भरना है फिर? तो गाइस आप सभी को चार से पांच दिन का वेट करना है। चार से पांच दिन बैठ के आराम से आप सभी ट्यूटोरियल्स देखिए कि भाई कैसे फॉर्म फिल किया जा रहा है, पर्सनल डिटेल कैसे फिल करनी है, एजुकेशन डिटेल्स कैसे फिल करनी है, फीस कैसे पे करनी है, ये सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन करी जाती हैं CUET form filling tutorials के अंदर। सो आप सभी को ट्यूटोरियल्स देखने हैं और यहीं पे मेरे आप सभी से एक रिक्वेस्ट भी रहेगा कि प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बिकॉज मैं आप सभी को एक ऐसा ट्यूटोरियल प्रोवाइड करूंगा जो पूरे यूट्यूब पर आप सभी को देखने को नहीं मिलेगा। तो अब आप ये बोलेंगे कि भैया ऐसा क्या आप यूनिक करने वाले हो, तो गाइस मैं आप सभी को एक ऐसा ट्यूटोरियल दूंगा जिसमें मैं पूरे फॉर्म की हर एक एक चीज को डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। साथ ही साथ मैं आप सभी को टाइम स्टैम्प दूंगा कि मैंने इस सेकंड से इस सेकंड के अंदर ये पर्सनल डिटेल एक्सप्लेन करी है, इस सेकंड से इतने सेकंड के अंदर मैंने इस ईमेल आईडी या इस पर्टिकुलर, अ, एजुकेशन डिटेल के बारे में बात करी है। ये सारी चीजें मैं आप सभी को एक्सप्लेन करूंगा, अपने एकमात्र एक ही ट्यूटोरियल बनाऊंगा एंड सारी चीजें उस ट्यूटोरियल में मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। सो प्लीज़ इस चैनल को, अ, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा टू गेट दैट ट्यूटोरियल। और मैं एक और फंक्शन आप सभी को प्रोवाइड करूंगा कि जितने भी बच्चे मेरे इस ट्यूटोरियल के नीचे कमेंट करेंगे उनको 24 आवर्स के अंदर अंदर अपना कमेंट का या अपने डाउट का आंसर मिल जाएगा। बिकॉज बहुत बच्चे होते हैं जिनको डाउट रहता है कि भैया यहाँ पे क्या फिल करूँ, यहाँ पे क्या करूँ। सो अगर आपको ट्यूटोरियल देखने के बाद भी क्लैरिटी नहीं मिलती तो कॉमेंट कर देंगे और मैं ही 24 घंटे के अंदर आपको रिप्लाई प्रोवाइड कर दूंगा। नाउ अब आप सभी को गाइज स्पून फीडिंग के ऊपर डिपेंड नहीं रहना है कि कोई यूट्यूबर आएगा, कोई मेंटोर आएगा, कोई एडुकेटर आएगा, वो आप सभी को बैठ के ये बताए कि तुम ये यूनिवर्सिटी भरो और ये ये सब्जेक्ट्स आप सभी अपने एप्लीकेशन फॉर्म में फिल कर दीजिए। नो, बिल्कुल नहीं, नो नक्को नहीं। आप सभी को खुद बैठ के क्या करना है, रिसर्च करना है, ठीक है। फॉर्म आउट होगा उसके बाद आप सभी ये चेक करना स्टार्ट करो कि यार मुझे कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज़ में जाना है। जैसे कि अगर मैं दिल्ली की बात करूं तो मैं, क्योंकि मैं दिल्ली में हूं तो मेरे लिए इंपॉर्टेंट ये रहता है कि मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी फिल करूं, बट मैं सिर्फ एक नहीं, मैं कम से कम पाँच से छः यूनिवर्सिटी फिल करना चाहूँगा। तो जैसे कि दिल्ली के अंदर अगर मैं बोलूं तो इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी है वो फिल करूंगा, जेएमआई है वो फिल करूंगा, दिल्ली की अपनी स्टेट यूनिवर्सिटी है that is, Doctor B R Ambedkar university, ये मैं फिल करूंगा। सो जो दिल्ली के बच्चे हैं उनको तो मैंने चार यूनिवर्सिटी बता दी, बट आगे जाके मैं आप सभी के लिए वीडियोस लाऊंगा कि स्टेट वाइज बच्चों को कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज एटलीस्ट फिल करनी चाहिए। रीजनल यूनिवर्सिटीज, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज, मैं सबके बारे में आगे जाके आपको एक्सप्लेन करूंगा, बट मेरी एक्सप्लेनेशन से ज़्यादा बेटर है कि आप सभी खुद बैठ के रिसर्च करिए यूनिवर्सिटीज़ के बारे में। सेकेंड इंपॉर्टेंट गाइडलाइन आपके लिए रहेगी, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन से रिलेटेड भी आपको रिसर्च करनी है, राइट। इसके ऊपर अगेन आपको किसी के ऊपर डिपेंड नहीं रहना है कि मैं ये वाला सब्जेक्ट भरूंगा, ये भरूंगा, ये भरूंगा। थोड़ा सा खुद भी रिसर्च करिए कि यार आ, मुझे इतनी सारी यूनिवर्सिटीज़ में जाना है, इतने सारे कोर्सेज के लिए मुझे एलिजिबल होना है, तो मुझे क्या क्या सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की रिक्वायरमेंट होगी। इसके ऊपर थोड़ा सा आप सभी रिसर्च करेंगे ना तो आपको खुद ही बेटर अंडरस्टैंडिंग इन चीज़ों से रिलेटेड मिल जाएगी। बट अगेन टेंशन मत लीजिएगा, इससे रिलेटेड भी मैं डेफिनेटली वीडियो बनाऊंगा जिससे आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग मिल सके, और मैं ये भी बताऊंगा कि कैसे आप सभी खुद बैठ के भी रिसर्च कर सकते हैं यूनिवर्सिटीज एंड सब्जेक्ट कॉम्बिनेशंस के बारे में। सो, ये दो चीज़ें हैं जो आपको फॉर्म रिलीज होने के बाद करना है। अच्छे से ट्यूटोरियल्स देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा for that tutorial, and secondly research करते रहिएगा यूनिवर्सिटी एंड सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के बारे में। सो, मैं इस ज़्यादा को इस वीडियो को ज़्यादा एक्सपैंड नहीं करना चाहूँगा कि आपका टाइम वेस्ट करूँ एक एक चीज़ के ऊपर ज़्यादा एक्सपैंड करके जो आपको समझाना चाहता था। आई होप आपको समझ आ गया होगा। So thank you for watching this video, and मेरा आप सभी से एक सजेशन रिक्वेस्ट रहेगा कि प्लीज़ जो ये सेटअप आप सभी को इस समय पर देखने को मिल रहा है, जैसे मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, जो आपको माइक दिख रहा है, प्लीज़ अगर आप सभी और भी इंप्रूवमेंट चाहते हैं तो वो कमेंट डाउन ज़रूर करेगा और मुझे बताइएगा कि आपको और क्या इंप्रूवमेंट इसके अंदर चाहिए। एंड कोई भी डाउट अगर अभी भी आपका है, don't forget to post it down, मैं आपको 24 घंटे के अंदर अंदर आपके डाउट का आपको रिप्लाई दे दूंगा, ठीक है। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। जैसे कि मैं हमेशा एंड में बोलता हूं, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द वेरी बेस्ट।